Hello दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? तो फर्स्ट ऑफ ऑल बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो में। गाइस मैं हूं shirish kumbhar और हम आज शुरू करेंगे फिर से फोर्स के बारे में और फोर्स को आगे कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तो फोर्स में आज हम जो जानने वाले हैं वो हम जानेंगे tension force के बारे में, ठीक है। tension force के बारे में जानेंगे। और tension force मतलब क्या है कि रस्सी से जुड़ा हुआ जो फोर्स होता है। तो एक्चुअली सबसे पहले हम देख लेते हैं कि सवाल में यदि स्ट्रिंग या कहीं वायर या किसी सवाल में रोप, इन शब्दों का इस्तेमाल करते हैं तो क्या मतलब होगा, है ना। tension force समझना है। tension force कब होता है? जब रस्सी से जुड़ी हुई कोई चीज़ होती है। तो जब सवाल में रस्सी दिया गया है, स्ट्रिंग दिया गया है, रोप दिया गया है या वायर दिया गया है, तो उससे क्या मतलब समझा जाता है वो हम यहाँ देखते हैं। तो देखो कि मान लेते हैं ये है सीलिंग, छत है हमारी। छत से हमने यहाँ पर एक रस्सी जोड़ी और ये ब्लॉक लगा दिया। मान लेते हैं हंड्रेड के जी का हमने एक ब्लॉक लगा दिया। तो हंड्रेड के जी के कंपैरिजन में अगर देखा जाए तो रस्सी की जो लंबाई है, रस्सी का जो वेट है, ये होगा वन के जी, टू के जी, इस प्रकार से कुछ होगा, है ना। वन के जी, टू के जी, इस तरीके से कुछ होगा। तो मैं देखता हूँ कि यहाँ पर इस मास के कंपैरिजन में यहाँ पर जो हम रस्सी लेते हैं उसका मास जनरली बहुत बहुत कम होता है, और बहुत कम होता है तो जनरली हमारा अजम्पशन क्या होता है, it is considered to be massless, frictionless and inextensible until something is given in question.
कहने का मतलब ये है कि जो रस्सी है, रस्सी जो है सवाल में हम मासलेस अज्यूम करेंगे, फ्रिक्शनलेस अज्यूम करेंगे और इनएक्सटेंसिबल अज्यूम करेंगे। कब तक? जब तक कि सवाल में कुछ और ना दे दिया जाए। अब सवाल में दे दिया कि रस्सी का मास पचास किलो है, सवाल में दे दिया कि रस्सी में फ्रिक्शन है, सवाल में दे दिया कि वो एक्सटेंसिबल है, तब तो अपन नहीं करेंगे। लेकिन सवाल में यदि रस्सी के बारे में कोई जानकारी नहीं दी दी गई तब तक हम उसे मासलेस मानेंगे। सवाल में कुछ नहीं दिया, इसका मतलब हम उसे मासलेस अज्यूम करेंगे, फ्रिक्शनलेस अज्यूम करेंगे और इनएक्सटेंसिबल अज्यूम करेंगे। तो सर ये ऐसा अज्यूम क्यों कर रहे हैं? तो एक लॉजिक तो मैंने आपको बता दिया कि यहाँ पर जो ब्लॉक जुड़ा हुआ है उसके कंपैरिजन में इसका मास बहुत छोटा होता है, और दूसरा जो ये होता है कि इससे कैलकुलेशंस जो हैं, कैलकुलेशंस आसान हो जाती हैं, ईजी हो जाती हैं। आसान मतलब ईजी हो जाती हैं, ठीक है, कैलकुलेशंस जो हैं ईजी हो जाती हैं। तो सर अगर सवाल में मास दे दिया जाए तो फिर कैसे करेंगे, कैलकुलेशन बहुत टफ हो जाती है क्या? नहीं, जब मास दे दिया जाएगा तब भी हम कुछ सवाल आगे करेंगे और आपको पता लग जाएगा कि ये बहुत ज़्यादा टफ नहीं है, बहुत आसानी से हम कर सकते हैं। तो ज़्यादा टेंशन मत लीजिएगा, मास दे भी दिया ना तब भी हम कर लेंगे, ठीक है। और जनरल सिचुएशन में हम मासलेस मानते हैं और मासलेस की कंडीशन में, मासलेस फ्रिक्शनलेस की कंडीशन में रिलेटिवली थोड़ा सा आसान पड़ता है अपने को, ठीक है। तो जनरली मासलेस मानेंगे और जनरली हमारी कैलकुलेशंस आसान होंगी। अब हम समझते हैं tension force को। अब देखिए क्या है, ये क्या है, वॉल है, क्या है, दीवार है। मैंने कुछ दीवार ऐसे बना दी और दीवार से मैंने रस्सी जोड़ दी, इस तरह से कनेक्ट कर दी, ठीक है। अब मैं बोलता हूं कि यहां पर रस्सी की मदद से, स्ट्रिंग की मदद से दीवार पर धक्का लगाओ, दीवार को पुश करो। तो क्या हम धक्का मार पाएंगे? मान लो ये दीवार है, मैंने यहाँ रस्सी बांध दी, तो यार रस्सी की मदद से ऐसे क्या ऐसे धक्का मार सकता हूँ क्या मैं? नहीं मार सकता। रस्सी क्या हो जाएगी, अगर मैं यहाँ पर इस तरह से पुश करता हूँ तो ये रस्सी क्या हो जाएगी, ऐसे स्लैक हो जाएगी। क्या हो जाएगी, स्लैक हो जाएगी। तो एक चीज समझ में आती है कि रस्सी की वजह से जो फोर्स हम लगा सकते हैं वो हम उसे पुश नहीं कर सकते। क्या कर सकते हैं? क्या मैं इसको पुल कर सकता हूं? क्या मैं इस तरफ पुल कर सकता हूं? क्या दीवार पर हम रस्सी की मदद से, स्ट्रिंग की मदद से फोर्स लगा सकते हैं? जी बताइए। बिल्कुल लगा सकते हैं, हम दीवार पर ऐसे पुल कर सकते हैं, खींच सकते हैं। तो यहां पर मुझे क्या समझ में आ रहा है कि रस्सी की मदद से जो tension force बनेगा और वो जो tension force है दीवार को पुश नहीं कर सकता, ऑलवेज पुल करेगा। तो it is a pulling force. तो यहां मैं लिख सकता हूं जो यहां पर tension force बनेगा, it is a pulling force, हमेशा बॉडी को पुल कर सकता है, पुश नहीं कर सकता है। दूसरी बात, अच्छा बताइए कि यहाँ पर जो दीवार पर फोर्स लगाएगा वो तो कौन लगाएगी, रस्सी लगाएगी, यानी कि tension की जो दिशा होगी, डायरेक्शन होगी, वो किस डायरेक्शन के अलोंग होगी, स्ट्रिंग के अलोंग होगी। तो यहाँ पर अगर हम देखें, ये तो फर्स्ट पॉइंट, सेकंड पॉइंट अगर लिखें, its direction its direction is along tangent to the string. इसकी जो डायरेक्शन पाई जाएगी कहाँ पाई जाएगी, टेंजेंट टू the string पाई जाएगी, ठीक है। तीसरी बात, अब देखो कि यहां पर रस्सी ने, स्ट्रिंग ने दीवार पर फोर्स लगाया, बताइए किस दिशा में लगाया। तो मैं देख सकता हूं ऐसे हमेशा पुल कर सकते हैं, पुल कर सकते हैं, तो यहां पर दीवार पर जो अगर फोर्स लगेगा वो इस तरफ लगेगा, ऐसा लगेगा ना, मतलब इस तरह से लगेगा, इस डायरेक्शन में। अगर मैं एरो बनाता हूं तो इस प्रकार से इस डायरेक्शन में लगेगा। तो बच्चा मैं क्या लिख सकता हूं यहां पर, अगर थर्ड पॉइंट लिखना चाहें तो I can write down कि ये जो tension force लगेगा बॉडी से पुल करते हुए लगेगा, और पुल करते हुए अगर देखा जाए तो बॉडी से अवे की तरफ लगेगा। तो ये लगेगा, मैं लिख सकता हूं it acts away from the body, away from the body, body से दूर की तरफ लगेगा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। तो अब देखो मैंने क्या किया कि ये है हमारी छत, और छत पर मैंने एक रस्सी इस प्रकार से लगा दी और ये ब्लॉक मैंने ऐसे जोड़ दिया, इस प्रकार से मैंने कनेक्ट कर दिया। तो एक्चुअली अगर रस्सी को समझें तो रस्सी कैसे बनी होगी, रस्सी का अगर मैं डायग्राम यहाँ बनाता हूँ तो आप देख सकते हैं ये है छत, सीलिंग है, और इस प्रकार से कुछ रस्सी हमें दिख रही होगी, समझ रहे हो ना, ऐसे लपेट के लपेट के लपेट के ऐसा बन चुका है, और नीचे यहाँ हमने ब्लॉक लगा दिया। इस तरीके से हमारे पास रस्सी बन जाएगी और ब्लॉक बन जाएगा। तो बच्चा मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पर इन दोनों पार्ट्स को सेपरेट करता हुआ बनाता हूं, यानी कि ऊपर का पार्ट कुछ ऐसा बना, ठीक है, और नीचे का पार्ट कुछ इस प्रकार से बना। तो थोड़ा सा सेपरेट करता हुआ बनाता हूं, रुको, ठीक है। ये ऊपर का पार्ट तो मैंने यहाँ बना दिया और नीचे के पार्ट को थोड़ा सा गैप लेते बनाता हूँ ताकि हमारे जो फोर्सेस बने एकदम क्लियर बने, जो हम डायग्राम बनाए एकदम क्लियर चकाचक बने। और नीचे ये ब्लॉक जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैं ये क्या कह रहा हूँ, tension लगा होगा, रस्सी है, रस्सी में tension लगा होगा और tension को जनरली हम टी की मदद से इंडिकेट करते हैं, ठीक है। तो अब देखो कि अगर नीचे वाली रस्सी ने ऊपर वाली रस्सी को क्या किया होगा, पुल किया होगा, यहाँ पर पुल किया हुआ होगा, है ना। और अगर पुल किया हुआ है तो यहाँ पर मैं देखता हूँ कि tension जो फोर्स लगा होगा वो कैसे लगा होगा, tension force इस तरीके से लगा होगा। नीचे वाली जगह ये बंधी हुई है ऊपर वाले से, तो मैं क्या करता हूं कि यहां पर अगर देखा जाए कि किस प्रकार से नीचे वाला पार्ट ऊपर वाले पे फोर्स लगा रहा है, तो वो हम समझ सकते हैं कि यार नीचे वाला जो है खींच के बैठा हुआ होगा, बस लटक रहा होगा ऐसे, यानी कि नीचे वाले ने उस ऊपर वाले फोर्स पर नीचे के डायरेक्शन में फोर्स लगाया, ठीक है। तो इसका रिएक्शन पेयर कहाँ लगेगा, नीचे वाले ऑब्जेक्ट पर, और कहाँ लगेगा, ऑपोजिट डायरेक्शन में। तो मैंने इस प्रकार से tension force यहाँ पे इंडिकेट कर देना है, ठीक है। और अगर tension force ऐसा बना है, tension force अगर ऐसा बना हुआ है, तो हम हम सोचते हैं कि यहाँ पर tension force बनाया किसने होगा। तो आप देखिए कि यहाँ पर ये जो है ये क्या थे, रस्सी के पार्टिकल्स थे, एटम्स थे। यहाँ पर भी रस्सी के पार्टिकल्स हैं, एटम्स हैं, और वो आपस में गुथे हुए हैं, बने हुए हैं, वो आपस में बॉन्ड बना के रखे हुए हैं और उसी वजह से उनका कनेक्शन बंधा हुआ है कि वहाँ पर रस्सी की जो इतनी लंबी रस्सी बनी है तो वो कैसे बनी होगी कि वहाँ पर जो पार्टिकल्स हैं, एटम्स हैं, वो आपस में बॉन्ड बना के रखे हुए हैं और यही बॉन्ड की वजह से यहाँ पर फोर्स जनरेट हो रहा है। अच्छा बताइए, बॉन्ड बनता किसकी वजह से है? चार्जेस के आधे, मतलब इलेक्ट्रॉन्स के इधर उधर जाने की वजह से बॉन्ड बनता है कि इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हो जाएगी कोवेलेंट बॉन्ड में। अगर आयनिक बॉन्ड हुआ तो एक इलेक्ट्रॉन उधर से उधर चला जाता है। तो आप देख सकते हैं कि अगर बॉन्ड बना है तो उसमें इलेक्ट्रॉन्स का कुछ ना कुछ योगदान रहा होगा, यानी कि चार्जेस का कुछ ना कुछ योगदान रहा होगा। और अगर चार्जेस का योगदान बनता है और चार्जेस की वजह से यहाँ पर फोर्स बना हुआ है, तो बताइए किस नेचर का फोर्स बना है? ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इन नेचर बना हुआ है। तो फोर्थ पॉइंट अगर लिखें तो ये लिखा जाएगा it is Electromagnetic in nature, it is electromagnetic in nature. क्यों? क्योंकि चार्जेस की वजह से बॉन्ड बना है और वही बॉन्ड हमें यहाँ पर पुल करने में मदद कर रहा है, इसीलिए ये क्या हो गया, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इन नेचर हो गया है। Fifth point, magnitude of tension is same everywhere in massless and frictionless string. ध्यान दीजिएगा, इस बात को अभी हम याद रखेंगे, ध्यान में रखेंगे, और ये आया कैसे थोड़ा समय आगे गुजरेगा तो आपको अपने आप पता लग जाएगा कि ऐसा कैसे आया है। कि यदि स्ट्रिंग मासलेस हो और फ्रिक्शनलेस हो तो उस रस्सी के हर पॉइंट का टेंशन सेम आ जाता है, समान आ जाता है। ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा कि magnitude of tension is same everywhere in massless and frictionless string.